हेलो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम हमारे जो लिखावट है उसको कैसे सुधार सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम कई बार लिखते हैं और हमें ऐसा एहसास होता है कि हमारी काश हमारी हैंडराइटिंग सुंदर होती। तो ऐसा क्या उपाय है जिससे हम हमारी हैंडराइटिंग को सुंदर बना सकते हैं? तो मैं आज ऐसे ही कुछ उपाय आपको बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपनी हैंडराइटिंग को बिल्कुल सुंदर बना सकते हैं। देखिए, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, किसी भी समय सीखा जा सकता है। उसी प्रकार हैंडराइटिंग के लिए भी कोई उम्र नहीं है, आप किसी भी समय जब चाहें आप तभी अपनी हैंडराइटिंग को सुधार सकते हैं। बस आप, मैं कुछ आपको कुछ उपाय बता रहा हूँ हैंडराइटिंग सुधारने के, उस के अकॉर्डिंग आप चलते रहिए। ठीक है गाइस, तो पहला पॉइंट आप ध्यान रखिए, जब भी आप लिखते हैं तो लिखते समय जो ऊपर की लाइन आप खींचते हैं वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। गाइस, मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। जैसे सपोज हम कुछ भी चीज़ लिख रहे हैं, हमने लिखा राम घर जाता है, राम घर जाता है, ठीक है। अब इसमें देखिए मात्रा, मैं एग्जाम्पल तौर पे बता रहा हूँ आपको फर्स्ट कि हमने जो पहले बताया आपको लिखते समय ऊपर की लाइन सीधी होनी चाहिए, तो ये देखो लाइन ये सीधी होनी चाहिए। कई लोग ऐसे लिखते हैं राम घर जाता है, तो देखिए ये लिखते ही ये गलत होता जा रहा है। अगर अपन ये लगाएंगे तो ये पूरा क्या है, गलत हो जाएगा। इसलिए हमेशा ये ध्यान रखिए आप, जो ऊपर की लाइन है वो हमेशा आपको सीधी खींचनी है। हाँ, तो दूसरा एग्जाम्पल है अपना कि जो लिखते समय अक्षर हैं वो टेढ़े मेढ़े नहीं होने चाहिए, बिल्कुल सीधे होने चाहिए। देखिए जैसे मैंने दूसरा एग्जाम्पल लिया है, हम सब भाई भाई हैं, ठीक है, हम सब भाई भाई हैं। अब कई लोग लिखते समय कैसे लिखते हैं, हम सब भाई भाई हैं, ऐसे लिखते हैं। देखिए हम में आपने है अलग से लिख दिया, मैं थोड़ा बड़ा लिख दिया, स ऐसे लिख दिया, ब ऐसे लिख दिया, मतलब कि ये अक्षर टेढ़े मेढ़े लिख दिए, ठीक है। देखिए अक्षर आपके सही होंगे, सीधे होंगे, टेढ़े मेढ़े नहीं होंगे तो आपकी हैंडराइटिंग ऑटोमेटिकली सही लगेगी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, ये वाला जो है ये गलत हो जाता है, ये तरीका गलत है, ठीक है। आपको हमेशा ये यूज लेना है कि हमेशा अक्षर सीधे रहें, टेढ़े मेढ़े नहीं हो, ठीक है गाइस।
तो गाइज अपना तीसरा तरीका क्या है कि लिखते समय अक्षर छोटे बड़े नहीं होने चाहिए। देखिए, अगर लिखते समय आपने अक्षर छोटे बड़े कर दिए तो समझ लीजिए कि फिर आपकी जो लिखावट है वो सुंदर नहीं दिखेगी। इसलिए आप कोशिश यही करें कि आपके ने जो अक्षर लिखे हैं वो बराबर होने चाहिए, छोटे बड़े नहीं होने चाहिए। ठीक है, जैसे अपन एग्जाम्पल लेते हैं तीसरा, उसमें देख रहे होंगे आप, राम रोज स्कूल जाता है। ठीक है, ये जो अपन ने लिखा है इसमें देखिए आप अक्षर सेम होंगे, लेकिन जो बाद वाला है, ये एग्जाम्पल लिया, लिखने में लोग बाग ऐसे लिख देते हैं राम रोज स्कूल जाता है, मतलब कि ये छोटे बड़े हो गए, इस कारण ये तरीका अपना गलत होता है। ठीक है, आप हमेशा ये कोशिश कीजिए कि हमारे जो अक्षर हैं वो छोटे बड़े न होकर बराबर रहें। देखिए, लिखते समय जो अक्षर के मध्य है वह अंत की दूरी है वो समान होनी चाहिए, अर्थात जो अक्षर अपन ने लिखा है उनके जो बीच की दूरियां आ रही है, मान लीजिए अपन ने आ, कोई लिखा है राम लिखा है, श्याम लिखा है, ठीक है, तो इनके बीच की दूरी भी क्या है, समान होनी चाहिए। और जो ये शब्द बना है उसके आगे जो नेक्स्ट वाला शब्द स्टार्ट होता है उसके बीच की दूरी भी समान होनी चाहिए। जैसे आपको मैं बताऊं, राम रहीम दोनों मित्र हैं, ठीक है, राम रहीम दोनों मित्र हैं, देखिए इनके बीच की दूरी समान है। जो नीचे वाला मैंने लिया तरीका जो अपन लिखने में यूज करते हैं, राम रहीम दोनों मित्र हैं, तो ये वाला तरीका अपना गलत हो जाएगा। देखिए इनके बीच की दूरी समान नहीं है, तो क्या है ये अगर अपन लिखेंगे ऐसा तो ये हैंडराइटिंग अपनी सुंदर नहीं हो पाएगी। तो कोशिश यही कीजिए कि आप जो लिखते हैं उनके जो अक्षर, ये दोनों, जैसे राम लिखा मैंने, रा और म के बीच में दूरी समान हो, और ये जो शब्द खत्म हुआ उसके बाद में दूसरा शब्द स्टार्ट हो रहा, उन दोनों के बीच की दूरी भी समान होनी चाहिए। ठीक है गाइस, तो गाइस अपना पांचवा जो पॉइंट है वो है लिखते समय जो मात्रा का उपयोग करते हैं उनका उपयोग सीधा व सही तरीके से होना चाहिए। ठीक है, मैं आपको देखिए इसका एग्जाम्पल लेके बता दूं। हम जो भी लिखते हैं उनमें जो मात्रा उपयोग करते हैं, जैसे छोटी की मात्रा है, बड़ी की, उ, ए, आई, ओ, औ, जो भी मात्राएं हैं उनका सही ढंग से उपयोग हो। आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। ये देखिए, जैसे रोज रोज तुम कहाँ जाते हो, ठीक है, देखिए इसमें इसमें देखिए मात्रा को जो यूज हो रहा है वो सही तरीके से नहीं हो रहा है। ठीक है, जो मात्रा को अपन को यूज लेना है वो सही ढंग से होनी चाहिए, सीधी मात्राएं होनी चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं हो कि अपन आ, सही मात्रा नहीं लगा पा रहे हैं, अदरवाइज ये क्या है, अपना हैंडराइटिंग नहीं सुधर पाएगा। तो कोशिश ये करें कि हम सीधी मात्रा।
गाइज अब छठा पॉइंट है अपना कि हम जब भी लिखते हैं तो हम हमारी लिखावट पर ध्यान ही नहीं देते। हम लिखते जाते हैं, भाई हमें क्या है कि घास काटनी है जैसे, हम लिखते जा रहे हैं, हम ये देखते नहीं है हम क्या लिख रहे हैं और किस वे में लिख रहे हैं। हम लिखने का कोई तरीका नहीं अपनाते, बस हमें लिखना है और लिख के हम फ्री हो जाते हैं। और लिखने के बाद भी हम जांचते नहीं कि हमने जो लिखा है वो सही लिखा है या नहीं लिखा है। तो बताइए गाइज हमारी हैंडराइटिंग कैसे सुधरेगी? तो आप ये ध्यान रखिए, आप कभी भी कुछ भी लिखते हैं उसके बाद उसे देखिए कि मैंने सही लिखा है, सुंदर लिखा है, या इसमें कोई कमी तो नहीं रह गई है, कोई मात्रा वगैरह जो लगाई है मैंने वो सही तो है ना, अक्षर सीधा लिखा है ना मैंने, है ना, टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं हुआ है, छोटा बड़ा तो नहीं हुआ है, इत्यादि। ठीक है, तो हमें लिखते समय ये ध्यान रखना है कि हमने सही लिखा है। ठीक है, आगे है सातवां पॉइंट, कभी भी कोई गलती होने पर अक्षर को या शब्द को यूं काटें। देखिए मैंने काट के बताया, दो लाइनों में कटना चाहिए। हम क्या करते हैं उसके ऊपर बिल्कुल ऐसे काला ब्लैक ब्लैक कर देते हैं। देखिए जैसे मैंने कोई भी अक्षर लिखा श्याम, ठीक है, श्याम लिखा मैंने, मैंने कोई भी अक्षर लिखा श्याम, तो श्याम ऐसे लिखा मैंने, तो मेरे काटने का तरीका, मेरे काटने का तरीका इसको यूं होना चाहिए। ठीक है, कई लोग काटते हैं यूं हैं, बताइए अब इससे क्या है कि आपकी जो लिखावट है उस पर इफेक्ट पड़ता है। तो गाइस हमेशा ध्यान रखिए, आपको इन सातों पॉइंट का स्पेशल ध्यान रखना है। मैं एक बार दोबारा बोल देता हूं, हिंदी लिखावट कैसे सुधारें, उसमें सबसे पहला पॉइंट है लिखते समय ऊपर की लाइन सीधी होनी चाहिए, लिखते समय अक्षर टेढ़े मेढ़े नहीं होने चाहिए, लिखते समय अक्षर छोटे बड़े नहीं होने चाहिए। चौथा पॉइंट है लिखते समय अक्षर के मध्य व शब्द के अंत की दूरी समान होनी चाहिए। पांचवा, लिखते समय जो मात्रा उपयोग करते हैं उनका उपयोग सीधा व सही तरीके से होना चाहिए। छठा है हमारी, हमने हमारी लिखावट पर ध्यान ही नहीं दिया है कभी, तो हमें हमेशा जो हम लिखते हैं लिखने के बाद उसको देखना चाहिए कि हमने क्या लिखा है, सही लिखा है या नहीं लिखा, उसमें अक्षर छोटे बड़े हैं या नहीं है, हमने टेढ़े मेढ़े अक्षर तो यूज नहीं किए ना। ठीक है, सातवां पॉइंट, ये भी देखिए हैंडराइटिंग का ही पार्ट है। अगर आप आ, समझते हैं कि ये हैंडराइटिंग का पार्ट नहीं है, लेकिन ये हैंडराइटिंग का पार्ट है, अपन को काटने का तरीका भी आना चाहिए। हम अगर आ, कोई भी एग्जाम वगैरह दे रहे हैं या नॉर्मली भी कर रहे हैं तो हमें काटने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि दो लाइन में काटना चाहिए हमें। हमें ऐसा नहीं है उसको बिल्कुल ऐसे ब्लैक कर दिया, ये गलत है, ये नहीं करना है अपन को। अपन को केवल ये दो लाइन में काटना है जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। तो देखिए गाइज, आप देख रहे होंगे उसको काटने से क्या होगा, उसको ऐसा काटने से एक और इम्पैक्ट होता है। देखिए जो भी आपने देखा होगा जो अपन एग्जाम वगैरह देते हैं, ठीक है, एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी एग्जाम वगैरह देते हैं, तो आपने देखा कई बार अपन सही आंसर लिख के उसको ऐसा कर देते हैं, ठीक है, तो इसमें आप पता ही नहीं चल पा रहा बंदे ने लिखा क्या है। जबकि अगर आप दो लाइन से यूं काटते हैं तो क्या है एग्जामिनर को ये दिखता है कि हाँ भाई बंदे ने इससे पहले क्या लिखा था, तो कई बार उसको क्या है इनडायरेक्टली बेनिफिट भी मिल जाता है इस चीज़ का। तो मैं गाइस आपको यही प्रेफर करूंगा कि आप किसी भी अक्षर को गलती होने पर काटें तो इस तरीके से काटें, और जो मैंने पॉइंट बताए उनका स्पेशली ध्यान दें, उनका बहुत ध्यान रखें, ठीक है। आपकी हैंडराइटिंग ज़रूर सुधर जाएगी। अच्छा, और एक और बात, अगर आप इसको बहुत जल्दी और बहुत तेज़ी से चाहते हैं कि भाई मुझे तो बहुत ही जल्दी से मेरी हैंडराइटिंग सुधारनी है, मतलब कैसे कि एक दो महीने में इतनी सुंदर हैंडराइटिंग कर लूँ मैं कि पूछो मत, तो आप आज से ही डेली एक सुलेख स्टार्ट कर दीजिए। आप कहेंगे सर ये सुलेख कैसे स्टार्ट करूं? सुलेख कैसे भी स्टार्ट कर लीजिए, कोई भी लाइन ले लीजिए, सिंपली ये ले लीजिए, राम घर जाता है, मैं कल ऑफिस जाऊंगा, मैं कल एक्सरसाइज करूंगा, कुछ भी जितना ले सकते हैं उसका पूरा पेज भरिए, और उस समय ये छः सात पॉइंट जो मैंने बताए हैं उनका ध्यान दीजिए, आपकी हैंडराइटिंग में जल्द से जल्दी सुधार हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। फिर भी आपकी अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट है आपको, तो आप मुझे कमेंट में ये डाल सकते हैं, बता सकते हैं, और आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। तो थैंक यू गाइस, आपने इस वीडियो को देखा, इसे टाइम दिया, तो कृपया आप इस पे अपना कमेंट भी ज़रूर डालें, आपको ये वीडियो पसंद आया या नहीं आया, या क्या है इसका फीडबैक क्या रहा इसका, आप बिल्कुल मुझे बताएं। Thank you, thank you so much.